Hi everyone, how are you? Here is our next part of chapter number nine. हम बात कर रहे थे संगीता अरोरा की, जो क्लाइंबिंग के लिए, ट्रैकिंग के लिए गए हुए थे। वो अपनी, उनकी डायरी हम यहाँ पढ़ रहे थे, उनके द्वारा लिखी हुई डायरी, ठीक है। नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा वो है क्रॉसिंग द रिवर, और ये इंसिडेंस है फिफ्थ फरवरी 1984 का। ओके, ये एक रियल इंसिडेंस है बेटा, जो 1984 में वो लोग जब क्लाइंबिंग के लिए गए थे, माउंटेनिंग के लिए गए थे, तब उन्होंने ये डायरी लिखी थी। तो यहाँ पे वो बात करती हैं रिवर कैसे उन्होंने पार करी। We got vitamin C, iron tablets and hot chocolate milk with our breakfast. Breakfast में उन्होंने विटामिन सी की टैबलेट, आयरन की टैबलेट्स और चॉकलेट मिल्क पिया। Okay, these were given from strength, ये स्ट्रेंथ के लिए, ताकि शक्ति के लिए और उनकी ठंडे में उनकी बॉडी को गर्मी मिले, इसके लिए उनको दिया गया था। Every morning there would be a medical checkup. हर सुबह उन, उन सभी लोगों का, जितने भी लोग उनके ग्रुप नंबर सेवन में जितने भी लोग थे या दूसरे जो भी लोग थे, उन सभी का मेडिकल चेकअप, चेकअप होता था स्टार्टिंग करने से पहले। We tried our bandages and counted the days left. ठीक है, वो आ, हमेशा अपने बैंडेजेस को काउंट करते थे और कितने दिन और बचे हैं इस बात को भी वो लोग काउंट करते थे। After an eight kilometre trek, वो एट किलोमीटर ट्रैकिंग करने के बाद, यानी पहाड़ पर चढ़ने के बाद, वो पहुंचे एक रिवर पर। ठीक है, there were a thick rope tied across the river. River के दूसरी तरफ, रिवर के अक्रॉस द रिवर मतलब रिवर के आर पार बांधी गई थी रस्सियाँ। There was मोटी रस्सियाँ बांधी गई थी। The rope was tightly fix to the peg और पिन टॉप। वहाँ पे एक वो एंगल जैसा होता है तो उसकी तरफ दूस, दूसरी तरफ फेंकते हैं तो वो बन जाता, तो वो कहीं पर अटक जाता है। ठीक है, तो उससे आपसे आराम से वो लोग स्लाइड कर सकते हैं। ठीक है, जैसा आप पिक्चर में देख रहे हैं, एक बाजू से दूसरी तरफ वो उसको हुक से अटका देते हैं रस्सी को और फिर आराम से नदी पार कर सकते हैं। I was trying to estimate how wide the river was. और वो ये अंदाज़ा लगा रही थी जब वो रिवर को क्रॉस कर रही थी कि रिवर कितनी चौड़ी है। Then our instructor tied a rope around his wrist and uh, put a type of hook, एक तरह का हुक उन्होंने अपनी कमर पर बांधा रस्सी, और एक तरह का हुक भी उसमें बांधा। He then put the sling on the thick rope tied across the river. और दूसरी तरफ मैंने जैसे आपको बताया कि ए, एक तरफ से दूसरी तरफ किनारे पर हुक से वो लोग रस्सी को बांध देते हैं। ठीक है, walking through the icy water, ठीक है, और आइसी वाटर के ऊपर से उनको चढ़ना पड़ा। He went to the other side, वो अदर साइड पर गए और no one was ready to step into the fast flowing river, क्योंकि नदी का पानी बहुत फास्ट बह रहा था, अगर थोड़ा सा भी उनसे मिस्टेक होती तो वो लोग उसमें डूब सकते थे, बह जाते नदी के पानी में, है ना। Everyone was pushing each other to go first, और सब बोल रहे थे कि नहीं कौन पहले जाएगा, कौन पहले जाएगा, क्योंकि सब लोग डर रहे थे, नदी का पानी बहुत फास्ट जा रहा था, सबको लग रहा था कि हम डूब ना जाएं, ठीक है। तो I stood last in the line, और वो लाइन में सबसे लास्ट खड़ी थी, लीडर थी इसलिए, hoping that no one would see me, और वो, वो भी ऐसा सोच रही थी, उनको भी डर लग रहा था, संगीता को भी, वो भी सोच रही थी काश कोई मुझे ना देखे और मुझे ना बोले कि आप सबसे पहले जाओ, ठीक है। Just then our instructor came near me, और तुरंत उनके इंस्ट्रक्टर जो थे, यानी कि उनको जो हेड लीडर थे, वो उनके पास आए और उनके हाथों में रस्सी पकड़ा दी और उनसे बोला चलो अब तुम सबसे पहले जाओ, ठीक है। फिर सबने उन्हें पानी में, इससे पहले कि वो उन सर को कुछ बोलती, इससे पहले ही सबने मिलके उनको पानी में धक्का दे दिया, ठीक है। I felt as I as if my feet were frozen, जैसे ही उन्होंने उनको पानी में धक्का दिया और थोड़ी देर के बाद ही उनको ऐसा लगने लगा कि उनके पैर एकदम पानी में जम गए हैं, फ्रीज हो गए हैं, है ना, बर्फ बर्फ एकदम ठंडे हो गए हैं, उसमें कोई जान ही नहीं है। I started shivering, वो एकदम कांपने लगी। माई टीथ वर, और उनके दांत भी ऐसे कांपने लगे, ठीक है, वो पूरी कांपने लगी, उनकी बॉडी कांपने लगी ठंड से, ठीक है। I caught hold the rope and started putting my feet firmly on the river bed. वो धीरे धीरे रस्सी को पकड़ के रिवर पर नदी को पार करने लगी, ठीक है। जैसे जैसे वो आगे बढ़ी द रिवर गॉट डीप, जो नदी है आपको पता है कि नदी बीच में और ज़्यादा गहरी होती है, तो नदी बीच में deeply and slowly were water reached up to my neck, धीरे धीरे इतनी गहरी हो गई कि जो पानी था उनकी आ, उनके नेक तक आ गया, उनकी गर्दन तक वो पानी आ गया, इतना गहरा पानी हो गया। In the middle of the river I lost my balance and started slipping, और नदी के बीच में तो वो अपना बैलेंस खो रही थी और स्लिप हो रही थी, ठीक है। फिर I was so scared and felt so cold, उनको बहुत ठंडी लग रही थी, बहुत वो कांप रही थी, आ, उनके हाथों से रस्सी भी स्लिप हो गई और वो I stout I shouted for sleeping sorry helping, और वो मदद के लिए चिल्लाने लगी कि बचाओ बचाओ बचाओ, ओके। फिर आ, उनके जो I was sure I would be carried away by the river, but uh, no, I found that I was tied with the rope in the sling. Hold the rope, hold the rope, I could hear the shouted. ठीक है, उनको पर उन लोगों ने क्या ऐसा डूबने, सबकी कमर पर रस्सियां बंधी हुई थी, है ना, वो कोई डूब ही नहीं सकता था पानी में, तो सब लोग उनको बोलने लगे उनको कि होल्ड द रोप, यानी कि रस्सी को पकड़ के रखो, ठीक है। वो मैनेज कर रही थी। फिर उन्होंने पुल अपने आप को खींचा और रस्सी को पकड़ने की कोशिश करी। स्लोली स्लोली वो धीरे धीरे उन्होंने हिम्मत की और नदी को पार किया। Okay, now Rock climbing next incident 10 February 1984 का है। रॉक क्लाइंबिंग आप देख रहे हैं पहाड़ों पर वो लोग किस तरह से चढ़ रहे हैं। पहाड़ों पर भी वो लोग एक आ, क्या करते हैं आपको पिक्चर से मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ। यहाँ पे आ, एक रस्सी का एक किनारा अपनी कमर पर बांधते हैं और दूसरा किनारे पे हुक लगा के वो दूसरे किनारे को फेंकते हैं माउंटेन पर, ठीक है। फिर माउंटेन पर पहाड़ों पर वो हुक जो है अटक जाता है और फिर वो एकदम खींच के देखते कि वो पक्का अटक गया है, अच्छे से अटक गया है, ठीक है। तो फिर वो लोग उस रस्सी के सहारे ही ऊपर चढ़ते हैं। Okay, we had to climb fifteen kilometre, उनको फिफ्टीन किलोमीटर चढ़ना था टेकला, टेकला विलेज तक पहुँचने के लिए उनको फिफ्टीन किलोमीटर चढ़ना था, ठीक है। फिर अवर रक्शैक्स यानी कि उनके जो बैग थे ना वो, उसमें बहुत सारी चीज़ें थी, पैक फूड पैकेट्स थे, वाटर बॉटल थी, रस्सियाँ थी, हुक्स थे, प्लास्टिक शीट्स थे। इनमें वाटर टॉवल होता है, टॉर्च होता है, मतलब उनके मतलब माउंटेनिंग में जितनी भी चीज़ें काम आने वाली हैं वो सब उनके बैग के अंदर होता है, ठीक है। उसके बाद वो लोग ग्लूकोज़ है, जैगरी है, चना है, इन सब चीज़ों से जिन चीज़ों से हमें एनर्जी मिलती है वो भी उनके पास बैग के अंदर होता है। इन सारे बैग कितना भारी हो जाता है तो भी उनको अपना बैग अपने कंधे पर ले जा ले जाना ही पड़ता है, क्योंकि कभी भी बैग के सामान की ज़रूरत उन्हें पड़ सकती है। We had been told the first observe the rock carefully and identify hold. उन्होंने, मैंने आपको बताया कि वो लोग क्या करते हैं, हुक डालते हैं, फिर उसको अच्छे से ऑब्जर्व करते हैं कि अच्छे से कहीं अटक गया है, उसके बाद चलना स्टार्ट करते हैं। ओके, फिर यहाँ पे यही आपको बताया गया है कि किस तरह से वो लोग रस्सी को दूसरे किनारे पर टिकाते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। Keep your body at the angle of 90 while climbing. जब भी आप क्लाइंबिंग कर रहे हो यानी कि चढ़ाई कर रहे हो माउंटेन पर, आपकी बॉडी का जो एंगल है वो 90 डिग्री का होना चाहिए। कीप your back straight, आप हमें हमेशा स्ट्रेट रहना चाहिए, कभी भी झुकना चाहिए नहीं। Do not bend, bend मतलब झुकना नहीं चाहिए, हमें हमेशा स्ट्रेट रहना चाहिए। Okay, keeping in this mind I imagine the rock as flat ground. मन में ये सोच के वो uh, ऐसा इमेजिन कर रही थी कि ये एक पहाड़ नहीं है, ये एक फ्लैट ग्राउंड है और मैं इसको आराम से पार कर चढ़ सकती हूँ, इस पर आराम से पार कर सकती हूँ। Again while coming down we had to use the rope in a special way called rappelling. जब वो लोग उसी रोप से वापस आते हैं ना, ठीक है, तो उसे रैपलिंग कहते हैं। और वो उतरने का स्टाइल अलग होता है, चढ़ने का स्टाइल अलग होता है। I did this with the same fearlessness, और वो भी उन्होंने एकदम बहुत ही बहादुरी से किया। ओके, यहाँ पे इस चैप्टर का ये पार्ट फिनिश होता है। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट के साथ मिलेंगे। Till then bye bye.